अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए हल्के से ghair wali Salwar का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये आप लोग नॉर्मल shalwar पर भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए हम shalwar की लेंथ एक इंच कम रखेंगे। ये मैंने अपनी shalwar ली है। shalwar का पायचा मैंने ऐसे साढ़े आठ इंच रखा है और इसको मैंने सेंटर से ये देखिए इस तरह से कट कर लिया है। दो पार्ट्स में मैंने इसको सेपरेट किया है। अब इसके बाद ये मैंने इसके कंट्रास्ट का फैब्रिक लिया है चौकोर 3.3 इंचज़ मैंने ये दोनों साइड से लिया है। इसका हम ट्रायंगल बनाएंगे। अब इसके बाद ये मैंने shalwar के साथ का फैब्रिक लिया है। इसकी लंबाई और चौड़ाई मैंने सेम ही रखी है, तीन तीन इंच। इसका भी हमने ट्रायंगल बनाना है। ये एक और मैंने कंट्रास्ट में फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक की लेंथ मैंने ढाई ढाई इंच रखी है। इसका भी हमने ट्रायंगल बनाना है। इस तरह से तीन ट्रायंगल बनाने के बाद सबसे पहले हम बड़ा ट्रायंगल रखेंगे, उसके ऊपर छोटा रखेंगे, फिर इसके ऊपर दोबारा जो सबसे छोटा होगा उसको रख कर हम इन तीनों को यहाँ से स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने काफ़ी सारे ट्रायंगल्स को रेडी कर लिया है। अब इन ट्रायंगल्स को रेडी करने के बाद ये मैंने shalwar के साथ का फैब्रिक लिया है साढ़े तीन इंच चौड़ा और लेंथ इसकी मैंने अपनी shalwar की लेंथ के हिसाब से रखी है। इसके ऊपर हम ट्रायंगल को ये देखें ऐसे रखेंगे। इस तरह से हमने ट्रायंगल रखना है। ऊपर से जो मैंने इसका डिस्टेंस छोड़ा है वो मैंने साढ़े तीन इंच छोड़ा है। साढ़े तीन इंच के गैप पर ये मैंने पहला ट्रायंगल स्टिच किया है। अब इसके बाद जो दूसरा ट्रायंगल हम यहाँ पर स्टिच करेंगे उसके लिए हम गैप छोड़ेंगे यहाँ से तीन इंच का। तीन इंच पर हम दोनों साइड पर मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद अब ट्रायंगल को ये देखें, जो ट्रायंगल का कॉर्नर होगा उसको हम वहाँ पर जो मार्क किया था वहाँ पर आएगा और इस तरह से स्टिच कर लेंगे। सब ट्रायंगल्स को हमने तीन तीन इंच के गैप पर स्टिच कर लेना है। इस तरह से देखें मैंने ट्रायंगल्स को स्टिच कर लिया है तीन तीन इंच के गैप पर। अब इसको ये जो सिलाई ऊपर से नज़र आ रही है ट्रायंगल्स की, इनको ये देखें ऐसे फैब्रिक को फोल्ड करके स्टिच करना है ताकि वो सिलाई कवर हो जाए। हमारे ट्रायंगल्स का जो किनारा होगा वो नज़र नहीं आएगा। फिर ऐसे ये देखें सेम इसी तरह से इनको भी हम स्टिच कर लेंगे। सबको हमने ऐसे ही स्टिच करना है। यहाँ पर देखिए मैंने सबको स्टिच कर लिया है। इनको स्टिच करने के बाद अब इस फैब्रिक के ऊपर ऐसे इसको खोलकर सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद मैंने इसके नीचे बुकरम को पेस्ट कर लिया है। अब इसके बाद ये देखें ये जो सेंटर में गैप होगा इस गैप में हमने दो दो पिनटेक्स डाल लेने हैं। ऐसे एक पिनटेक्स डालने के बाद इसके बराबर थोड़ा सा गैप छोड़ेंगे, यहाँ पर दूसरा पिनटेक्स डाल लेंगे। सबके सेंटर में हमने इसी तरह से दो दो पिनटेक्स डालने हैं।
पिनटेक्स देखिए मैंने डाल लिए हैं। अब पिनटेक्स डालने के बाद अब ये मैंने अपनी shalwar ली है। shalwar का एक पार्ट हम साइड में रख देंगे और इस पार्ट के ऊपर हम इस डिज़ाइनिंग वाली पट्टी को यहाँ पर रख कर स्टिच करेंगे। यहाँ से एक पार्ट के साथ इस डिज़ाइनिंग वाली पट्टी को स्टिच करने के बाद हम ये दूसरा पार्ट लेंगे और इसको यहाँ पर स्टिच करेंगे। इसके साथ shalwar के ऊपर तक हमने इस डिज़ाइनिंग वाली पट्टी को स्टिच करना है। यहाँ पर देखें मैंने इस पट्टी को स्टिच कर लिया है। अब इस पट्टी को स्टिच करने के बाद ये देखें यहाँ पर हमने पिनटेक्स डालना है। ऐसे मोटा जो प्लेट डालते हैं यहाँ पर दोनों साइड पर हमने एक एक मोटा प्लेट डालना है और इसके साथ यहाँ पर दूसरा प्लेट डालेंगे ऐसे। इस तरह से प्लेट डालने के बाद यहाँ से स्टिच कर लेंगे। नीचे से हमने यहाँ से स्टिच करना है। दोनों साइड पर हमने दो दो प्लेट डालने हैं। अब इस साइड पर डालेंगे। यहाँ तक मेरी shalwar रेडी हो चुकी है। अब इसके बाद ये मैंने ट्रायंगल्स के लिए और भी फैब्रिक लिए हैं। इस फैब्रिक की लेंथ और विड्थ मैंने साढ़े तीन तीन इंच रखी है। इसको डबल करके इसका ट्रायंगल बना लेंगे और इसको नीचे से स्टिच करेंगे। ऐसे काफ़ी सारे ट्रायंगल्स हमने रेडी करने हैं। बड़े ट्रायंगल्स को रेडी करने के बाद ये मैंने छोटा ट्रायंगल इस पर रेडी करना है। इसकी लेंथ और विड्थ दो दो इंच है। इसको भी ट्रायंगल बनाकर हमने रेडी कर लेना है ऐसे। और अब ये एक बड़ा ट्रायंगल लेंगे, इसके ऊपर हम इस तरह से दो छोटे ट्रायंगल्स को रखकर यहाँ ऊपर से स्टिच करेंगे। यहाँ से सब ट्रायंगल्स को हमने ऐसे ही रेडी कर लेना है। यहाँ पर देखें मैंने सारे ट्रायंगल्स को रेडी कर लिया है। टोटल मैंने पांच ट्रायंगल्स रेडी किए हैं। अब इसके बाद हम अपना पाइंचा लेंगे। पाइंचे के ऊपर सेंटर में ऐसे इस ट्रायंगल को रखकर यहाँ पर स्टिच करेंगे। अब इसके बराबर हम यहाँ दूसरा ट्रायंगल रखकर स्टिच करेंगे। सेम इसी तरह से हमने दूसरी साइड भी ट्रायंगल्स को स्टिच करना है। इस साइड पर ट्रायंगल्स को स्टिच करने के बाद ऐसे मैंने सारे पांचों ट्रायंगल्स को स्टिच कर लिया है। अब ये मैंने पट्टी ली है। इस पट्टी की चौड़ाई इस तरह से मैंने रखी है, तकरीबन दो इंच से थोड़ी सी कम है। अब इस फैब्रिक को ऐसे खोलकर हम पांचे के ऊपर स्टिच करेंगे। पट्टी को इस तरह से स्टिच करने के बाद अब पट्टी को हम खोलेंगे और यहाँ पर टॉप स्टिच लगा देंगे।
अब इसके बाद नीचे हम बुकरम को फोल्ड करके नीचे से यहाँ से हैंड स्टिच कर लेंगे अपने पांचे को। यहाँ से इसको हैंड स्टिच करने के बाद अब ये मैंने mirror lace में से छोटे छोटे पीस कट किए हैं। इसके ऊपर यू एच यू लगाकर हम इन ट्रायंगल्स के ऊपर ये देखें यहाँ पर रख कर पेस्ट कर लेंगे। बाद में हम इसको जब प्रेस करेंगे तो ये अच्छी तरह से यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। सेम इसी तरह से हमने सारे ट्रायंगल्स के ऊपर mirror lace को ऐसे पहले पेस्ट करना है और बाद में इसको हम प्रेस कर लेंगे। लास्ट में हम इस पांचे के ऊपर भी mirror lace को यहाँ पर पेस्ट करेंगे।
और ये लास्ट में देखें, इस तरह से मैंने लाइट से ghair wali Salwar को रेडी कर लिया है। कितना खूबसूरत बनकर ये डिज़ाइन रेडी हुआ है। पहनने के बाद ये shalwar और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस डिज़ाइन को। तो अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.